पुस्तक आपातकालीन संघर्ष गाथा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विचारक और मराठी के प्रसिद्ध साहित्यकार पुरुषोत्तम गणेश सहस्त्रबुध्दे एवं ख्याति प्राप्त पत्रकार माणिकचंद्र वाजपेयी द्वारा लिखित पुस्तक आपातकालीन संघर्ष गाथा एक पुस्तक नहीं है, बल्कि ऐसा ऐतिहासिक दस्तावेज है जो आपातकाल के काले अध्याय को उजागर करता है। भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था को किस तरह आपातकाल में ध्वस्त किया गया, इस पुस्तक में सिलसिलेवार खुलासा किया गया है। 25 जून 1975 को इंदिरा गांधी ने देश में आपातकाल लगा दिया था। 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक, यानी 21 महीने की अवधि के दौरान इंदिरा गांधी ने किस तरह निरंकुश तरीके से देश में शासन चलाया, यह पुस्तक इसके एक एक पहलू को उजागर करती है। आपातकालीन संघर्ष गाथा पुस्तक की विषय वस्तु की अगर बात की जाए तो इसमें कुल 12 अध्यायों को शामिल किया गया है। इन अध्यायों में कराल रात्रि की ओर, पंजा कसा गया, सत्याग्रह पर्व, इस अध्याय में सत्याग्रह का मूल्यांकन और सत्याग्रह समाप्त हुआ, संघर्ष नहीं जैसे भाग भी शामिल हैं। पुस्तक के अन्य अध्यायों में अत्याचार, भूमिगत आंदोलन, काराजीवन, विविध मोर्चों पर संघर्ष, इस अध्याय में न्यायालय, संसद, संविधान, समाचार पत्र और विदेश जैसे भाग शामिल हैं। साथ ही पुस्तक के अन्य अध्यायों में नव निर्माण पर्व, जन विस्फोट, ज्वालामुखी की कोख में दिशाबोध, प्रेरक पत्र पुष्पांजलि जैसे महत्वपूर्ण अध्याय शामिल हैं। आपातकालीन संघर्ष गाथा पुस्तक में अनेक ऐसे प्रसंगों का वर्णन किया गया है जिनके बारे में आम भारतीय जनमानस को तनिक भी पता नहीं है। एक प्रसंग का उल्लेख करते हुए बताया गया है कि 15 अगस्त 1975 के दिन जब इंदिरा गांधी लाल किले से राष्ट्र को संबोधित कर रही थी, उसी समय एकाएक वहां उपस्थित लोगों की भीड़ में से 50 नवयुवक उठे और आपातकाल के विरोध में पर्चे बांटते हुए नारे लगाने लगे। पुलिस के बड़े बड़े अधिकारी यह देखकर सकते में आ गए। इंदिरा गांधी के भाषण का दूरदर्शन पर सीधा प्रसारण चल रहा था। उस वक्त उन युवाओं को पुलिस के अत्याचार और इंदिरा गांधी का तनिक भी भय नहीं था। आपातकाल के दौर का उल्लेख करते हुए पुस्तक में लिखा गया है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री बंशीलाल का आतंक भी चरम पर था। बंशीलाल का कहना था कि हरियाणा में आपातकाल के विरोध में होने वाला सत्याग्रह महज कल्पना साबित होगा और उनके शासन में कहीं भी सत्याग्रह नहीं हो सकता। मगर बंसीलाल के गढ़ कहे जाने वाले भिवानी से लेकर हरियाणा में जगह जगह आपातकाल के खिलाफ सत्याग्रह होता रहा, जबकि हरियाणा पुलिस सत्याग्रहियों के साथ बहुत निर्मम व्यवहार करती थी। उनके बाल कटवाकर शहर में जुलूस निकाला जाता था। मगर बंसीलाल के इतने आतंक के बाद भी हरियाणा में संघ के स्वयंसेवक आपातकाल के खिलाफ संघर्षरत रहे।
आपातकालीन संघर्ष गाथा पुस्तक के एक महत्वपूर्ण प्रसंग उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में संघ के कार्यकर्ताओं द्वारा किए जा रहे सत्याग्रह का उल्लेख किया गया है। 27 नवंबर को फर्रुखाबाद के किरवा कस्बे में जनसंघ के मंडल मंत्री प्रकाश त्रिपाठी आपातकाल के विरोध में पर्चे बांट रहे थे। बहुत से लोग उनके साथ थे। तभी पुलिस आई और सत्याग्रहियों पर लाठियाँ बरसाने लगी। इसी बीच संघ के जिला संघ चालक शुंभ दयाल की पुत्री कुमारी प्रतिमा सामने आई और उन्होंने एक दारोगा को बेत पकड़कर उसकी चप्पल से पिटाई शुरू कर दी। पल भर में वहाँ सारा माजरा बदल गया। लोगों का आक्रोश पुलिस पर फूटता, इससे पहले ही पुलिस ने सत्याग्रहियों को गिरफ़्तार कर लिया। आपातकाल में पुलिस की बर्बरता का बयान करने वाली यह पुस्तक आपातकाल के सत्याग्रहियों के साहस को परिलक्षित करती है। आपातकाल का सारे देश में विरोध किया जा रहा था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लाखों कार्यकर्ता सत्याग्रह कर रहे थे। मंगलूर के एक महत्वपूर्ण प्रसंग का उल्लेख करते हुए पुस्तक में लिखा गया है कि 14 नवंबर को मंगलूर में संघ के कार्यवाह और लोकप्रिय डॉक्टर माधव भंडारी के नेतृत्व में सत्याग्रह होना था। पुलिस ने सत्याग्रह वाले स्थान के चप्पे चप्पे पर कड़ी व्यवस्था कर दी थी, मगर पुलिस को चकमा देकर डॉक्टर माधव भंडारी वहाँ पहुँचे। जैसे ही वह कार से बाहर निकले, भीड़ उन्हें देखकर नारे लगाने लगी। पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया, फिर भी हज़ारों लोगों की भीड़ डॉक्टर भंडारी के साथ पुलिस थाने तक पहुँची। यह पुस्तक आपातकाल में इंदिरा गांधी की मनमानियों और दमन चक्र की दास्तां है, जिसका उल्लेख अन्य कहीं नहीं मिलता। आपातकाल के विरोध में देश भर के राज्यों में संघ से जुड़े कार्यकर्ता, जिनमें वकील, छात्र, डॉक्टर, अध्यापक, व्यापारी और राजनेता शामिल थे, उनके द्वारा निडरता के साथ सत्याग्रह किया जा रहा था। भारत माता के जयकारों के साथ सत्याग्रही अपनी गिरफ्तारियाँ दे रहे थे। देश का ऐसा कोई हिस्सा नहीं था जहाँ इंदिरा गांधी का खुला विरोध न हो रहा हो। 15 नवंबर 1975 को मणिपुर की राजधानी इम्फाल के जिला न्यायालय परिसर के अहाते में सत्याग्रहियों ने पर्चे बांटकर अपनी गिरफ्तारी दी थी। आपातकाल का देश के हर वर्ग द्वारा विरोध किया जा रहा था। पुस्तक में एक ऐसा रोचक प्रसंग भी शामिल है, जिसे पढ़कर लगता है कि बच्चों द्वारा भी आपातकाल का विरोध किया जा रहा था। पुणे के तले गाँव निवासी रविंद्र देसाई संघ के किशोर कार्यकर्ता थे। वह अक्सर आकाशवाणी पूना केंद्र में जाकर अपने कार्यक्रम प्रस्तुत करते थे। जब वो आकाशवाणी पर अपना कार्यक्रम प्रस्तुत करने पहुँचे तो उन्होंने अचानक भारत माता की जय, आपातकाल मत रखो, तानाशाही नष्ट करो, राजबंदियों को मुक्त करो, संघ से पाबंदी हटाओ जैसे नारे लगाने शुरू कर दिए।
बाल कार्यक्रम में अचानक इस तरह के नारे लगने पर समूचे आकाशवाणी केंद्र में हड़कंप मच गया। अधिकारियों ने उन्हें पकड़कर मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया तो उन्होंने बेबाकी के साथ कहा, यदि मैं यही नारे किसी मैदान में लगाता तो कुछ ही लोग सुनते, इसलिए मैंने यह मार्ग चुना ताकि हज़ारों लोगों तक मेरी आवाज़ पहुँच सके। आपातकाल संघर्ष गाथा में एक तरफ़ जहाँ संघ के कार्यकर्ताओं के त्याग और निडरता का उल्लेख है, वहीं दूसरी तरफ़ संघ के कार्यकर्ताओं की ऐसी ठोस चालों का भी उल्लेख है जिन्हें देखकर पुलिस अपनी सिर पकड़कर रह गई। ऐसी ही एक घटना कुन्नूर ज़िले की है, जहाँ के विधायक डीपीएस रेड्डी सत्याग्रह के काम को तेज़ी से संचालित कर रहे थे। पुलिस को सूचना मिली कि वह लक्ष्मी विलास होटल में ठहरे हैं। बड़े बड़े पुलिस अधिकारियों ने वहाँ जाकर डेरा डाल दिया और उनको गिरफ़्तार करने की तैयारियाँ होने लगी। तभी संघ के जिला प्रचारक राघवलू खाकी पैंट और टी शर्ट पहने वहाँ पहुँचे। उनके हाथ में एक बड़ी सी टोकरी थी जिसमें नाश्ता भरा था। उन्होंने पुलिस अधिकारियों से कहा, चलिए सर, नाश्ता कर लीजिए। पुलिस वाले समझे कि होटल के वेटर हैं, इन्हें पुलिस वालों को नाश्ता कराने के लिए भेजा गया है। पुलिस वाले नाश्ता करने में जुट गए, तभी राघवलू विधायक रेड्डी को लेकर वहाँ से निकल गए और मोटरसाइकिल पर उन्हें बैठाकर स्टेशन पर छोड़ आए। इस पुस्तक में इस बात का विस्तार से उल्लेख किया गया है कि किस तरह इंदिरा गांधी ने अपनी मनमानियों के लिए मीसा कानून का खुला उल्लंघन किया। संघ के कार्यकर्ताओं के ऊपर चुन चुनकर मीसा लगाया गया। पुस्तक में प्रशासनिक और पुलिस की कुटलता का उल्लेख किया गया है। कानून और मौलिक अधिकारियों से परे जाकर पुलिस ने घनघोर अमानवीय रवैया आपातकाल के दौरान अख्तियार कर रखा था। इस पुस्तक में आपातकाल की हर छोटी बड़ी घटना का उल्लेख मिलता है। इंदिरा गांधी इस तरह देश का शासन चला रही थी कि उन पर किसी भी मर्यादा का कोई असर ही नहीं था। जनसंघ के राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने 11 फरवरी 1976 को टोरंटो स्टार अखबार को एक साक्षात्कार दिया। इंदिरा गांधी ने इसी साक्षात्कार को आधार बनाकर उनकी राज्यसभा सदस्यता रद्द करने का प्रस्ताव 15 नवंबर 1976 को राज्यसभा में कमलापति त्रिपाठी द्वारा प्रस्तुत कराया। इस प्रस्ताव का ओम प्रकाश त्यागी, बनारसी दास आदि ने बड़ा विरोध किया। आपातकाल में शासन किस तरह से निरंकुश हो गया था, इसका उल्लेख इस पुस्तक में मिलता है। इंदिरा गांधी के शासन में अखबारों से लेकर कवि सम्मेलनों तक पर सेंसरशिप लागू कर दी गई। सरकारी संचार साधनों का सरकार जमकर दुरुपयोग कर रही थी। दूरदर्शन और आकाशवाणी पर सरकार का गुणगान जारी था, मगर फिर भी निर्भीकता के साथ संघ के कार्यकर्ताओं की लेखनी से आपातकाल के विरोध में लेख निकल रहे थे और किसी न किसी माध्यम से उन्हें जनता के समक्ष पहुँचाया जा रहा था। किसी भी देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए समाचार पत्र, न्यायपालिका और साहित्यकार प्रमुख आधार स्तंभ होते हैं, मगर इंदिरा गांधी की तानाशाही ने इन्हें मिटाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी।
इस पुस्तक के अध्ययन से पता चलता है कि राष्ट्र के मनोबल को ऊंचा रखने के लिए समाचार पत्रों, साहित्यकारों और न्यायपालिका ने हजार संकटों के बाद भी अपने बोध को कम नहीं होने दिया। परेशानियों, प्रताड़ना और अत्याचार के बाद भी लोगों ने इंदिरा गांधी और उनके आपातकाल का जमकर विरोध किया। इस पुस्तक के अध्ययन से हमें पता चलता है कि जनशक्ति के समक्ष राजशक्ति कभी ठहर नहीं सकती। समाज के हर वर्ग ने आपातकाल का जिस तरह से विरोध किया, उससे जुड़े सभी पहलुओं का उल्लेख इस ऐतिहासिक पुस्तक में मिलता है। संघ के दो महान विचारकों और राष्ट्रवादी चिंतकों के प्रयास से यह पुस्तक हमारे हाथ में पहुंची, इसके लिए उन्हें कोटि कोटि नमन। आपातकालीन संघर्ष गाथा इस पुस्तक को संघ के दो महान विचारकों, राष्ट्रवादी चिंतकों पुरुषोत्तम गणेश सहस्त्रबुध्दे एवं माणिकचंद्र वाजपेयी ने लिखा है। इसके अध्ययन से आपातकाल में सत्याग्रहियों के त्याग, राष्ट्र प्रेम एवं सामाजिक दायित्वों का बोध होता है। आपातकाल में शासन की व्यवस्था और निरंकुश परिस्थितियों को समझने में यह पुस्तक बेहद उपयोगी और ज्ञानवर्धक है। इस पुस्तक का मूल्य मात्र तीन सौ रुपये है, जो इसकी पृष्ठ संख्या छह सौ बानवे को देखते हुए बेहद कम है। आप एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़ें। इस पुस्तक को खरीदने या इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जयवीर सिंह जी से संपर्क कर सकते हैं। ईमेल आईडी है Sahitya Darpan Bharat at Gmail dot com. Mobile और व्हाट्सएप नंबर है नौ छः पाँच शून्य शून्य तीन तीन चार तीन तीन।